दोस्तों, मैं हूं आपके साथ ईशा नेगी। आज हम बात करेंगे pmmodi ने जेवर एयरपोर्ट का शिलान्यास करते वक्त जो भाषण दिया उसके बारे में, लेकिन उससे पहले योगी का ये बयान सुनना जरूरी है।
भाइयों बहनों, ये बहुत प्रतीक्षित क्षण पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसलिए महत्वपूर्ण है, यहां के किसानों ने कभी किसी कालखंड में यहां की गन्ना की मिठास को आगे बढ़ाने का प्रयास किया था, लेकिन भाइयों बहनों, गन्ने की मिठास को कुछ लोगों ने कड़वाहट में बदल करके यहां पर दंगों की एक जो श्रृंखला खड़ी की थी, आज ये देश के अंदर एक नया द्वंद्व बना है।
तो सीएम योगी ने विकास की इतनी बड़ी परियोजना के शिलान्यास के मौके पर जिन्ना को याद किया और जिन्ना को बार-बार बीच में लाना, बार-बार जनता को संबोधित करते वक्त जिन्ना का जिक्र करना, यूपी चुनाव के बीच में लाना, ये दिखाता है और सवाल भी उठाता है कि क्या डबल इंजन की सरकार को अपने विकास पर भरोसा नहीं है, जो जिन्ना के भरोसे चुनाव जीतने की रणनीति बनाई जा रही है। जो पौने पांच साल में काम किए उस पर भरोसा नहीं है, जो जिन्ना को याद किया जा रहा है। क्या जनता को इतना मूर्ख समझ लिया है कि 2021-22 के भारत में जिन्ना के नाम पर वोट मिलेंगे? हो सकता है मिल भी जाए। वाकई जनता को मूर्ख समझ लिया गया है, इसलिए पीएम अपने भाषण में विपक्षी दलों को कोसने का काम किया और डबल इंजन सरकार का नारा दिया। दोस्तों, डबल इंजन का नारा अपने आप में लोकतंत्र का बहुत बड़ा अपमान है। होना भी चाहिए कि केंद्र चाहे किसी की भी सरकार हो या फिर केंद्र में चाहे किसी की भी सरकार हो, राज्य में चाहे किसी की भी सरकार हो, दोनों ही सरकारों को तालमेल के साथ काम करना चाहिए। डबल इंजन की सरकार के फायदे बताना और जनता को डराना कि देखिए अगर डबल इंजन की सरकार नहीं बनेगी तो विकास उतना नहीं हो पाएगा और विकास में भी पिछड़ जाओगे, जैसे कि बिहार में किया गया और किसी भी राज्य में किया जाता है। अगर ऐसा हो तो केंद्र में जिसकी सरकार हो तो राज्य में भी उसी की सरकार होनी चाहिए, फिर लोकतंत्र कहाँ बच जाएगा। दोस्तों, दरअसल होना ये चाहिए कि चाहे केंद्र की सरकार हो या फिर राज्य की सरकार हो, दोनों को मिलकर एक साथ काम करना चाहिए। काम के हिसाब के आधार पर वोट मांगना चाहिए, डबल इंजन का नारा देकर नहीं। डबल इंजन का नारा ही अपने आप में अलोकतांत्रिक है। इसके अलावा pmmodi ने अपने भाषण में पहले की सरकारों को कोसने का काम किया, जबकि pmmodi को पूछना चाहिए था मंच से, सामने लाखों लोगों की भीड़ थी, कि वाकई अगर सात साल में पूरी रफ्तार से विकास हुआ है। पूछते हैं कि भाइयों और बहनों, इन सात सालों में अच्छे दिन आए या नहीं आए। वो अक्सर नारे लगाते हैं कि आए कि नहीं आए, तो ऐसे ही दो तीन बार नारे लगवाते कि पेट्रोल सस्ता हुआ कि नहीं हुआ, महंगाई कम हुई कि नहीं हुई, आदर्श ग्राम बने कि नहीं बने, स्मार्ट सिटी बनी कि नहीं बनी। इसके साथ ही पूछना चाहिए था कि दो करोड़ युवाओं को मैंने रोजगार दिया कि नहीं दिया।
यकीन मानिए, अगर pmmodi ऐसे नारे लगवाते तो सामने वाली भीड़ हाँ का ही जवाब देती, क्योंकि जो लोग वहां उनको सुनने वाले हैं वो सारे उनके अनुयायी हैं और मोदी जी जो बोलेंगे उसकी हाँ में भर लेंगे। लेकिन pmmodi को इस भीड़ के विवेक पर भरोसा होना चाहिए। लेकिन हो सकता है कि pmmodi को शर्म आती हो कि ऐसा हुआ तो नहीं, किस मुंह से मैं ये नारे लगवाऊं। इसलिए आपको याद होगा कि pmmodi ने 2014 में जब देश की कमान संभाली थी तो उस वक्त अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में तेल की कीमत बहुत नीचे चली गई। तब उन्होंने नारे लगवाए थे, अच्छे दिन आए कि नहीं आए, और उसके बाद था कि पेट्रोल सस्ता हुआ कि नहीं हुआ। तो अब एक बार फिर ये भी नारा दोबारा लगा के देख लीजिए। तब उन्होंने कहा था कि मेरा नसीब अच्छा है तो मैं क्या करूं, और अगर मेरे नसीब से देश का भला होता है तो मैं क्या करूं। तो अब भी उन बातों को दोहराना चाहिए तो पता चल जाएगा। जहां तक उन्होंने कहा था कि हवाई चप्पल वाले को उड़ान योजना से हमने हवाई जहाज में बैठाने का काम किया। मोदी जी आम आदमी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करता है या फिर अपने साधन का इस्तेमाल करता है और उसे चलाने के लिए पेट्रोल की जरूरत होती है, जिसके दाम आसमान छू रहे हैं। लोगों से आपको पूछना चाहिए, हवाई जहाज में अब भी बहुत कम लोग, प्रतिशत में आप तुलना करेंगे तब भी बहुत कम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो ट्रेन है, रेलवे है, वो आम आदमी की लाइफलाइन है। तो क्या आपने रेलवे के सफर को सस्ता किया है? क्या उस अनुसार सुविधा बढ़ गई है? और क्या आम आदमी अब ट्रेन में सफर करने से सहज महसूस कर? ये तमाम सवाल हैं आम आदमी के सामने और आप हवाई सफर की बात करते हैं। ऐसे में इतना ही कहेंगे कि मोदी जी जरा आसमानी बातों से नीचे आइए और जमीन पर जो आम आदमी के हाल हैं उनके बारे में बात कीजिए। जहां तक चुनाव की बात है तो ना तो आम लोगों के लिए जिन्ना मायने रखता है और ना ही विपक्ष को कोसना। महंगाई को लेकर मोदी जी की चुप्पी पर आपका क्या कहना है, हमें ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।